Mangala Vidya Mandir के सभी छात्रों को आपकी हिंदी की शिक्षिका लोना का नमस्कार। बच्चों, मैं आज आपको हिंदी की व्याकरण पढ़ाने वाली हूँ। विषय है काल। तो अभी हम काल की परिभाषा देखते हैं। क्रिया का वह रूप जो समय या अवस्था का बोध कराता है, वह काल कहलाता है। काल में तीन प्रकार है, वो है भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल। तो चलो बच्चों, अभी हम इन्हीं सब भेदों के बारे में पढ़ेंगे। पहला है भूतकाल। तो भूतकाल की परिभाषा इस तरह है कि क्रिया के जिस रूप से कार्य की समाप्ति का बोध हो, उसे भूतकाल कहते हैं। अभी हम भूतकाल के बारे में कुछ चित्रों के सहायता से जानकारी लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने आम खाया, बिल्ली ने दूध पी लिया था। तो बच्चों, इन वाक्यों में खाया और पी लिया था शब्दों से ये क्रिया बीते समय में हो चुकी है का बोध हो रहा है। तो ये एक भूतकाल की उदाहरण है। तो अभी हम आगे की प्रकार की तरफ चलते हैं, वो है वर्तमान काल। क्रिया के जिस रूप से कार्य चल रहा है इसका बोध हो, उसे वर्तमान काल कहते हैं। इसके बारे में भी हम चित्रों के सहायता से देखेंगे। जैसे कि घोड़ा दौड़ रहा है, मैं खाना खा रही हूं। इसमें क्रिया शब्द दौड़ रहा है और खा रही हूं, इस शब्दों से कार्य अभी भी चल रहा है का बोध होता है। तो ये एक वर्तमान काल की उदाहरण है। तो अभी हम आगे की तरफ चलते हैं। वो काल के आखिरी भेद है, वो है भविष्य काल। क्रिया के जिस रूप से पता चलता है कि कार्य आने वाले समय में होगा, उसे भविष्य काल कहते हैं। उदाहरण है, मैं कल पाठशाला जाऊंगी, मैराथन दौड़ होगी। इन दोनों चित्रों में जाऊंगी और होगी शब्दों से क्रिया आने वाले समय में होगा, इसके बारे में पता चल रहा है। तो ये एक भविष्य काल की उदाहरण है। तो बच्चों, आज हमने क्या पढ़ाई किया? आज हमने काल के बारे में पढ़ाई किया और काल की तीन प्रकार के बारे में भी हमने जान लिया है। तो बच्चों, इन्हीं सब के ऊपर मैं आपको कुछ प्रश्न पूछने वाली हूँ। उन सब प्रश्नों का उत्तर आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है। जैसे कि आपका पहला प्रश्न है, काल किसे कहते हैं? इसकी परिभाषा आप इस वीडियो में ही देख सकते हैं। और दूसरी प्रश्न है, काल में कितने भेद है और उनका नाम लिखिए है। तो काल में कितने भेद है? तीन भेद है। वो है, एक है भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल। उत्तर आप अपने उत्तर पुस्तिका में लिखना है। तो आगे का प्रश्न है, यहाँ पर मैं कुछ वाक्य दे रही हूँ, उन सब वाक्यों को सूचना अनुसार आपको बदलना है। जैसे कि गाय घास खाएगी, इस वाक्य को आप भूतकाल में बदलना है। जैसे कि आपका आ, अगला प्रश्न है, सुमन सो चुकी, उस प्रश्न को आप वर्तमान काल में बदलना है। जैसे कि आपका आखिरी प्रश्न है, पिताजी ने चिट्ठी लिखी है, इस वाक्य को आप भविष्यकाल में बदलना है। तो इसकी उत्तर लिखने के लिए आप वीडियो का सहायता ले सकते हैं। तो बच्चों, सोचती हूँ कि आज की खाल की पढ़ाई आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।